नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त संतोष। दोस्तों, इस video में नेनुआ की खेती कैसे किया जाता है, इसे कहीं कहीं घिउरा भी बोलते हैं, कहीं नेनुआ बोलते हैं और कहीं तोरई बोलते हैं। इसका खेती कैसे किया जाता है वो आप पूरे video इसमें देखेंगे, बुआई से लेकर के तोराई तक। तो चलिए सबसे पहले मैं बीज को लगा देता हूँ। तो मिट्टी को भुरभुरा बना करके समतल करके बारीकी से इस तरीके से बना करके आप इसमें एक से डेढ़ इंची होल कर दे इस प्रकार, जैसे इसमें कर रहा हूँ मैं, और इसमें बीज डाल दे। देखिए मैं बीज का जो मुंडी होता है वो नीचे के तरफ करके इसमें डाल दूंगा इस तरीके से, जैसे आप देख रहे हैं। और इसको फिर ढक करके ऊपर से थोड़ा दबा देंगे ताकि जो मिट्टी है लग जाएगी इसमें। तो ये देख रहे हैं एक हफ्ते बाद जो बीज निकल करके बाहर आ चुका हुआ है, कितना अच्छा से बीज लगा हुआ है। और इसमें पानी देते रहना चाहिए, जब तक ये पंद्रह दिन के हो ना जाए तब तक इसमें पानी देना ज़रूरी होता है। तो देख सकते हैं आप पंद्रह दिन के ये हो चुका है। और निराई गुराई भी करें ताकि खरपतवार नीचे जो है वो ना लग पाएगा। और जब ये पैंतालीस दिन का हो गया है, करीबन डेढ़ महीने से ऊपर का, तो देख सकते हैं कि इसमें कितने अच्छे से नेनुआ जो है वो लगना स्टार्ट हो गया है। तो देख रहे हैं चार चार नेनुआ एक ही जगह पर लगा हुआ है। इसी प्रकार से बहुत सारे नेनुआ ये देने लगता है। नेनुआ की खेती करने के लिए इसका अब ज़मीन जो है, चाहे जैसा ज़मीन है उस सभी में ये चलता है नेनुआ। जो ये अब ये, ये जो किस्म देख रहे हैं, इस किस्म का नेनुआ कहीं भी लगा देंगे तो लग जाता है। पहाड़ी इलाका छोड़ करके, पहाड़ी इलाका में जो ठंड ज़्यादा हो जाता है या गर्मी ज़्यादा होता है तो वहाँ पर मुश्किल थोड़ा होता है। बाकी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, इस समय बहुत ही ज़्यादा इसका खेती होता है। और इसका खेती जो अप्रैल के महीने में किया जाता है, अप्रैल और मई का महीना जो होता है वो इसका बीज लगाने वाला महीना होता है, उस समय आप बीज लगा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा से, जैसे मानसून भी आता है उसमें बहुत ही ज़्यादा ये फरने लगता है। और ज़मीन से ऊपर उठा करके आप इस बेल को ऊपर डाल सकते हैं, जैसे मचान बना करके या कुछ लक्कड़ का, ताकि ऊपर ये बेल चढ़ सके और चढ़ कर के ऊपर फड़े। ताकि ज़मीन में फरने से ये होता है कि मिट्टी उट्टी जो लगने का चांस होता है, देख सकते हैं इस तरीके का मचान बना बना ले ताकि इस पर बेल जो है आराम से चढ़ कर के ऊपर फर सके। मिट्टी में अगर इसका लग जाता है, जैसे कि छोटे छोटे जो नेनुआ होता है वो सड़ने का चांस ज़्यादा हो जाता है। तो आप चाहे तो इसमें कीटनाशक भी छिड़क सकते हैं। अगर पत्ता चाटने लगता है, इसका पत्ता जो होता है वो बहुत ही नाजुक होता है। तो देख सकते हैं किस तरीक़ा से ये मचान जो है लकड़ का बना हुआ है, इसके ऊपर ये बेल चढ़ाया हुआ है और चढ़ रहा है धीरे धीरे। और ये फरना जो है स्टार्ट हो चुका है। तो देख सकते हैं आप कि कितना फरा हुआ है। तब चाहे तो कीटनाशक भी इसमें दो लीटर पानी में एक एम एल डाल करके इस पर छिड़काव कर सकते हैं।